काट्स को सरूहासी करना वाली पहली महिला थी काट्सको सरुहाशी का जनम 22 मार्च 1920 को जापान के टोक्यो शहर में हुआ था आईए जानते हैं काट्सको सरुहाशी के बारे में कुछ और अमेजिंग तत्थ है काट्सको सरुहाशी पहली महिला वग्यानिक थी जिन्होंने समुद्र के पानी में कारबन डाइकसाइड और रेडियो एक्टिव मेटिरियल का लेवल मापा था काट्सको ने इंपिरियल विमेन कॉलेज ऑफ साइंस से 1943 में साइंस में ग्रडवेशन की डिग्री प्रापत की थी उन्हें जियोकमेश्टी की फिल्ड में अपने बेहतरीन योगदान के लिए बहुत से अवार्ड से भी नमाजा गया है वो साइंस काउंसल ओफ जापान में 1980 में चुनी जाने वाली पहली महिला भी रही है इसके साथ ही उन्हें 1985 में जियोकमेश्टी की फिल्ड में अपने योगदान के लिए मियक प्राइज मिला ये प्राइज पाने वाली वो सबसे पहली महिला थी सरुहाशी टेबल का नाम काट्सको सरुहाशी के नाम पर ही पड़ा है जिसका प्रयोग तापमान, pH लेवल और कलोरनिटी के अधार पर पानी में कार्बनिक एसिद के मिश्रण का पता लगाने के लिए किया जाता है आज समुद्र विग्यानी इसी टेबल का प्रयोग करते हैं जब 1954 में जपान में परमानू परिक्शन किया गया तो उन्होंने ही जपान सरकार के अनुरोद पर समुद्र के पानी में रेडियू एक्टिव विकीरनों के प्रभाव को उमाबा था उन्होंने यह भी पता लगाया था कि अमेरिका के द्वारा 1950 में मार्शल आइलैंड में किये गए परमानू परिक्षनों का परभाव डेड़ साल के बाद जापान पर पड़ेगा उनके इन्ही अनुभव के अधार पर और समुद्र के पानी में परमानू परियोगों के दुश्परभाव के अध्यन के बाद ही 1963 में समुद्र में प्रमानू पर्योगों बर पबंदी लगा दी गई कार्ट्सको सरुहाशी ने विज्ञान के शित्र में तो अपना योगदान दिया ही साथ ही उन्होंने महिलाओं को विज्ञान के शित्र में काम करने के लिए प्रिरिद भी किया उन्होंने एक बार कहा था कि बहुत सी महिलाओं में महान विज्ञानिक बनने की शम्ता है, मैं वो दिन देखना चाहती हूँ जब महिलाओं का विज्ञान और तगनीकी के शित्र में योगदान पूर्शों के बराबर होगा। दोस्तों ये थी काट्सको सरुहाशी के बारे में कुछ अमेजिंग फैक्ट्स। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। साथ ही हमाज जाने को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आपसे फिर मुलाकात होगी एक और वीडियो क के साथ।